पश्चुमिल के तर्ट से टक्राने के बाद साइक्लॉन रीमाल कमजोर पड़ चुका है लेकिन रीमाल में तुफान की साइड इफेक्ट जरूर देखे जा रहे हैं अलग-अलग इलाकों से डरा देने वाली तस्वीरे आ रही है बंगाल के कई जिलों में चक्रवाती करें कहीं गिरे पेड कहीं गिरे दिवार पश्चुमिल के बंगाल से चक्रवाती तुफान रीमाल गुज़र चुका है करीब 6 घंटे तक चली तुफानी हवाओं ने बंगाल के कई जिलों में लोगों को दैशत में ला दिया दावा क्या जा रहा है कि इस तुफान के वजह से कई जिलों में अच्छी खासी तबाही हुई है वो तस्वीरे भी आपको आएंगे उससे पहले रीमाल को लेकर मौसम विभाग ने एक और अलर्ट जारी किया है ये अलर्ट बिहार को लेकर जारी किया गया है मौसम विभाग के मुताबिक बिहार के आदा जिलों में रीमाल का असर देखा जा सकता है इसमान तेज बारिश का अलट जारी किया गया है मौसम विभाग का दावा है कि बिहार में 30 से 40 किलोमेटर पर सी घंटा के रफ्तार में हवाएं चल सकती है यही वज़े है कि कई फ्लाइट्स को भी रद्ध कर दिया गया है अधर कोलकाता में चल साफ तौर पर देखा जा रहा है बहां लगातार बारिश हो रही है जगे जगे से बड़े बड़े पिखरने की तस्वीरे आ रही है कोलकाता मेरे माल दूफान अपने पीछे छोड़ गया है तबाई की तस्वीरे देखिए सदन एविन्यू इलाका जांकी में तस्वीरें आपको दिखा रही हूँ यहाँ पर एक पेड और एक बिजली का खंबा दोनों एक साथ गिर गए है हवाओं के तेज गती के चलते कर रात भर बारिश हुई है खोड़ता में जगे जगे पर पानी भी जमा हुआ है और साथी यह तस्वीर देखिए और पूरी साड़क जो है इसकी वज़े से जाम हो गई है कई जगों पर पेड तूटकर गिरें जिसकी वज़े से ट्राफिक डिस्टर्ब हुआ है पूलकता भी तूफान की वज़े से एक पुरानी इमालत की बाउंडरी वाल गरने से एक शक्त की मौथ हो गई तूफान की कहर का असर जिन जिलों पर सबसे ज़ादा हुआ है वहां राहत और बचाव खारे तेज कर दिये गए है जिसके अलावा सडकों पर अवाजाही को दुरुस्त करने के लिए तूफान के वज़े से गिरे पेड़ों को भी अटाया जा रहा है